हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में कक्षा 9 के हाफ ईयरली यानी ardhvaarshik paper english को देखने वाले हैं। इसका पूरा हल आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, यह कि 2022-23 का है। आपकी जो पेपर में ardhvaarshik paper होने वाला है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस पेपर को हल करके जाते हैं तो इसी आधार पर आपका पेपर बनने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से इंस्ट्रक्शन दिया रहता है, आपको पढ़ना होता है। उसके बाद सेक्शन ए में दिया है, सेक्शन ए में दिया आपको दिया कि read the following passage carefully and given the answer. आपको इसको पढ़ना और अच्छे से आंसर देना है। जैसे यहाँ पर लिखा है Florence Nightingale was born 15 May in 1822 Italy. The his parent called after the name in city was the her born. His sole ambition was the nurse and the given the thought of the marriage and personal happiness. He spent was year visiting hospital after hospital days the night visit every bed and the hospital to the see the patient, patient was the neglected. तो इसको आपको आधार पर लिखना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन इसमें आप में दिया गया है कि where was Florence Nightingale born, यानी फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्म कहाँ पर हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखेंगे फ्लोरेंस नाइटिंगेल बॉर्न वाज, यहाँ पर देख सकते हैं इटली। कौन सा इटली, यहाँ पर लिखा हुआ है कि इनका जन्म हुआ था 15 मई एन 1820 में, किस यहाँ पर इटली में हुआ था। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया है कि व्हाट डिड फ्लोरेंस वांट, यानी फ्लोरेंस वांट क्या चाहती थी, तो एक नर्स बनना चाहती थी। क्या थी, एक नर्स थी। उसके बाद है कि he would neglected means, neglected means का मतलब उपेक्षित होता है, तो अनक्रेड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, अनक्रेड कर सकते हैं। उसके बाद है choose the correct option of answer and following, यानी करेक्ट ऑप्शन चूजना है। जैसे कि divide the sweet Ram and Mohan, यानी राम एंड मोहन के बीच स्वीट को क्या करना है, डिवाइड करना है, तो हम बिटवीन लगाएंगे। क्या लगाएंगे, बिटवीन लगाएंगे। उसके बाद है कि हर रीड इन यूनिवर्सिटी, आपको इसमें काफी कंफ्यूजन होगा कि इसमें यू है इसलिए हम एन लगा देते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो ए एन एन लगता है हिंदी का वर्ड देखा जाता है तो यू जो है, यू को हम पढ़ते हैं यू, जो कि यू जो कि आप सकते हैं य, यह क्या है, एक व्यंजन है, यह क्या है, एक व्यंजन है, इसलिए यहाँ पर क्या लगेगा, ए लगेगा। क्या लगेगा, ए लगेगा। तो he reads in a university, अगर आप एन लगा देंगे तो आपका गलत हो जाएगा, तो ए ही आपको लगाना है। यही आपका 100% सही होता है कि यूनिवर्सिटी के साथ हमेशा ए लगता है। यह क्या होता है, अपवाद में आता है, तो आपको यूनिवर्सिटी के साथ अगर कहीं यूनिवर्सिटी दिखाई दे तो आपको ए ही लगाना है, एन नहीं लगाना है। उसके बाद आपने अगला क्वेश्चन दिया कि I dot dot like banana, यानी लाइक बनाना है तो आई के साथ किसका लगता है, I am, I am like banana, मैं बनाना को पसंद करता हूँ। उसके बाद है कि write the superlative degree of bad, तो बैड का सुपरलेटिव डिग्री लिखना है, तो बैड का सुपरलेटिव डिग्री होता है वर्स्ट, यानी बिल्कुल खराब। उसके बाद है कि विच वर्ड करेक्ट स्प्लेड, यानी आपको सही वर्ड को लिखना है। जैसे क्विकली लिखा है तो ये भी गलत है, सिस्टर का भी गलत है और ग्रामर का भी बिल्कुल सही है, तो आपका इसका सही क्या हो जाएगा, ग्रामर। ग्रामर क्या हो जाएगा, सही इसका वर्ड हो जाएगा। उसके बाद है कि read the passage and answer question below, यानी पैसेज को पढ़ना है उसके बाद उत्तर देना है। एज द 5 ईयर ओल्ड, यहाँ पर लिखा है as the 5 year old Bismillah Khan played the gilli danda near the pond of the ancient state, ancient state Domrian in Bihar. He was he would regularly go to the nearly Balaji temple in his Bhojpuri Chaita, at the end of which he would earn the laddu winning 1.25 KG prize given the local Maharaja. तो आपको इसको आधार पर उत्तर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं what did the Bismillah Khan play, Bismillah Khan क्या प्ले करते थे, तो गिल्ली डंडा करते थे। उसके बाद है कि where did Bismillah Khan go to the Bhojpuri Chaita, तो आप क्या लाएंगे, बारजी टेम्पल मंदिर, क्या बारजी टेम्पल लगाएंगे। उसके बाद write correct option based on from your passage, लिखा है कि who is the writer of the lesson the find the wed had, इसके लेटर कौन है, तो इसके लिए जो राइटर है उसके हैं इसाक एमोर है। कौन है, इसाक एस्मोर है। उसके बाद है कि how would was marriage, तो कितने के साल बाद मैरिज किए थे, तो ये सब आपका उत्तर जो है आपको किताब पढ़ने के बाद, पैसेज को पढ़ने के बाद पता हो जा। औरंगजेब बैंडेज, ये सब आपको याद आना है, पंजी ये सब देखना है। उसके बाद right answer the stanza below, जो स्टेंजा दिया उसके आधार पर आपको उत्तर लिखना है। यहाँ पर दिया कि road deliver the yellow wood and sorry to I could not travel with and the with traveller long I stood the looked was the last wood. इसके बाद दिया कि what does yellow wood mean, तो इसका उत्तर हो जाएगा wooden yellow and colour road. तो उसके बाद है कि write the rhyming word of wood, wood का राइमिंग वर्ड क्या होगा, तो वुड का जो राइमिंग वर्ड होगा स्टूड होगा, वुड स्टूड, वुड स्टूड। अब इससे राइमिंग वर्ड का मतलब होता है मिलता जुलता वर्ड होता है, इसे wood road, wood wood, wood stood, इस प्रकार से क्या होता है राइमिंग वर्ड होता है। उसके बाद है कि a child goes the fair with his, तो चाइल्ड किसके साथ फेयर जाना चाहता है, तो पेरेंट्स के साथ जाना चाहता है। उसके बाद है कि grandfather bought the toto from, तो ये सब आपको अपनी किताब से मिलेगा, तो इसका उत्तर हो जाएगा his market, यानी the market हो जाएगा। The favourite sweet of the child was, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, जलेबी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जलेबी हो जाएगा। फेवरेट the child was यानी जो बच्चों को पसंद मिठाई है वो क्या है। उसके बाद है कि who was Mahindra, Mahindra को आपको लिखना है कि महिंद्रा क्या थे, एक स्टोरी टेलर थे, एक डॉक्टर थे, एक सुपरवाइजर थे, तो आपको इसके आधार पर लिखना है। उसके बाद टोटो बाट the grandfather, ये सब आपको क्या कहाँ से मिलेगा, उत्तर अपने बुक से मिलेगा, अपने बुक के आधार पर आपको लिखना है। उसके बाद सेक्शन बी में दिया है कि read the following passage and given below, यहाँ पर 50 मार्क का है, तो ये सभी आपको पढ़कर उत्तर दिया कि यहाँ पर पैसेज देखिए दिया है कि read the passage following the Taj, The Taj situated the bank of river and Yamuna in Agra. He built the Shahjahan in the memory of the dear wife Mumtaz Mahal. It was the built the pure white marble. It took about the 20,000 worker and 20 long year to complete. The front of the Taj can seen fountain with the stanza. तो आपको इसके आधार पर पढ़ के लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन दिया है कि fountain with the stanza path. उसके बाद पहला क्वेश्चन है कि where does the Taj Mahal stand, यानी ताजमहल कहाँ पर स्थित है। तो आप उसका उत्तर लिखेंगे कि the Taj Mahal situated on the bank of river and Taj Mahal in Agra. तो का आप इसका उत्तर पहला लाइन लिखेंगे कि the Taj is situated on the bank of river, Yamuna in Agra, ये आपका उत्तर पहला हो जाएगा। उसके बाद कहा है कि हु बिल्ड द ताज, ताजमहल को किसने बनाया था, तो आप लिखेंगे कि द ताजमहल बिल्ट द कौन, Shahjahan in the memory of dear wife Mumtaz Mahal, इतना लिख देंगे। उसके बाद है कि what can seen the front of Taj Mahal, यानी ताजमहल को लोग किसके याद में देखने जाते हैं, what can be seen the front of Taj Mahal, तो आप मुमताज महल लिखेंगे। उसके बाद है कि आप अगला क्वेश्चन दिया कि गिवन द सिचुए given the sub title of the passage, passage का सब टाइटल क्या है, तो पैसेज का जो सब टाइटल है द ताजमहल है। क्या है? ताजमहल। क्या है? द ताजमहल इसका पैसेज का टाइटल है। उसके बाद आपने अगला क्वेश्चन दिया कि write an application in your principal for extra coaching as your weak English, यानी इंग्लिश जो कमी है आपको, कमजोरी है, उसके लिए कोचिंग के लिए क्या लिखना है, एप्लीकेशन लिखना है, या तो आप writing a letter of the with friend, इन सब का इन सब का उत्तर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। उसके बाद इन सभी का आपको अपने बुक से क्या करना है, इस स्टोरी को फुल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर है कि change the following stanza in indirect speech, तो इसको आपको इनडायरेक्ट स्पीच में लिखना है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं Ram said to Shyam I shall not go to today school, तो आप क्या कर सकते हैं, राम, राम है तो क्या लिखेंगे, राम सैड के स्थान पर टोल्ड, राम टोल्ड श्याम, क्या लिखेंगे, Ram told to Shyam, Ram told to Shyam, Ram told to Shyam, comma inverted comma के स्थान पर that, Ram told to Shyam that. उसके बाद आई का क्या है, first person, first person subject के अनुसार सब्जेक्ट है राम, तो राम के अनुसार ही हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। सेल के स्थान पर वुड not हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सेल का वुड, तो would not, would not go to school that today, today का हो जाएगा that day, क्या हो जाएगा, आप फिर से चेंज कर लेंगे तो साइड को आप कर लेंगे टोल्ड। आपको मैं एक सिंपली भाषा में बता दे रहा हूँ कि आप साइड को कर लेंगे टोल्ड, क्या कर लेंगे टोल्ड, और कामा इन्वर्टेड के स्थान पर कर लेंगे दैट, आई के स्थान पर कर लेंगे ही, सेल के स्थान पर कर लेंगे वुड, बाकी सबको सेम लिखेंगे, टुडे के स्थान पर लिख लेंगे that day, अब बाकी आपका सब सही हो जाएगा। उसके बाद है कि change the sentence in passive voice, passive voice में चेंज करना है कि सी राइट्स एन इसे, तो आपका एन इसे हो जाएगा, तो एन ए से, एन ई से written by she, written by she का हर, रिटन बाई हर हो जाएगा। उसके बाद है आपका it may rain today the boy, आपको इसको पंचुएट करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर दिया it may rain today said the boy his mother, तो लिखेंगे the boy said to his mother, the boy said to his mother, his mother comma inverted comma it be rain today, इतना आप लिख लेंगे, हो गया।
उसके बाद है कि इसको आपको क्या करना है, ट्रांसलेट करना है कि भारत के लोग सरदार पटेल को भारत के लौह पुरुष के मान में जानते हैं, वे एक कुशल प्रशासक थे और पास ही व्यक्ति को चुनना क्षमते चाहते थे। इन सब का उत्तर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, क्योंकि ये सभी मैं बताने लगूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी का आंसर देना होता है। जैसे कि इसका उत्तर देंगे, उसके बाद यहाँ पे write and answer following word, यानी तीस तीस वर्ड का आपको आंसर लिखना है, तो आपको नेक्स्ट वीडियो में सभी का उत्तर आपको मिल जाएगा। जैसे आप अगर आप चाहते तो इसको आप लिख भी सकते हैं, अपने बुक से दिया कि what subject of the magic Tommy learn, इन सभी को आपको पढ़कर आपको लिख लेना है। इन सब का उत्तर आप आसानी से लिख लेंगे। बाकी मैं आपको इन सब का वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा ये सभी का उत्तर क्या होगा। इन सबको आपको लिख लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं एक पेज बचा हुआ है, इन सब का उत्तर आप अच्छी तरह से लिख लेंगे और याद कर लेंगे। I hope friend ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।